हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Neev Institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ये क्लास है psychology की और इस आज psychology की क्लास में हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन psychology के, जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं। अपनी क्लास को कंटिन्यू करने से पहले यहाँ स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा मिशन HPSSC। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जितने भी एग्ज़ाम आपके HPSSC के अंडर आते हैं उन सभी को जो है Neev Institute मेनली टारगेट करता है। और फिलहाल में अभी जो बैच चलाया जा रहा है वो चलाया जा रहा है HP TET का। तो उन सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं जिन्होंने अभी तक इस बैच को ज्वाइन नहीं किया है, उन्हें क्या करना है, उन्हें जो है वो सिंपली गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, वहाँ पे जाके Neev Institute की जो एप्लीकेशन है उसे सर्च करना है और सर्च करने के बाद इंस्टॉल करना है। जब आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लोगे तो मैं यहाँ नंबर लिख रही हूँ nine four five nine eight zero two zero eight five. इस नंबर पर जो है आपको कॉल करनी होगी। जब आप इस नंबर पे कॉल करोगे तो आपको जो है वो बैच में एनरोल कर लिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं ये जो बैच स्टार्ट हुआ है इसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूं तो फर्स्ट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वन वीक डेमो फ्री। यहाँ पे जो है आपको वन वीक का डेमो फ्री दिया जाएगा, डेली क्लासेस होंगी, वीकली टेस्ट होंगे और साथ में डाउट सेशन भी यहाँ पे रखे जाते हैं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आती है वो ये आती है कि जो बैच स्टार्ट हुआ है इसका फ़ीस स्ट्रक्चर कितना है। अगर मैं फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो यहाँ पे फ़ीस स्ट्रक्चर रखा गया है वन ट्रिपल नाइन, यानी दो हज़ार रुपये के अंदर आपको यहाँ पर जो है एक फुल कोर्स जो है वो देखने को मिलेगा। इसी के साथ इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात आ, सामने आती है, वो है twenty percent discount for BPL student. वो बच्चे जो बीपीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यहाँ पर उनके लिए जो है वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट जो है वो दिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे बारे में और यहाँ से आगे आज की जो हमारी क्लास है जो हमने टॉप ट्वेंटी MCQ क्वेश्चन डिस्कस करने हैं उसे अब जो है हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर वन, पियाजे के अनुसार बालक किस अवस्था में तार्किक चिंतन आरंभ कर देता है? यानी कि पियाजे के अनुसार, अकॉर्डिंग टू पियाजे, ये जो तार्किक चिंतन है ये कौन सी अवस्था में जो है वो स्टार्ट हो जाता है? ऑप्शन ए है इंद्रियाजनिक गामक अवस्था, ऑप्शन बी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन सी है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और ऑप्शन डी है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। यहाँ पे पियाजे की आपको चारों स्टेजेस जो है वो दी गई हैं और आपको बताना है जो लॉजिकल रीजनिंग होती है या आपके पास लॉजिकल इंटेलिजेंस होती है वो कौन सी अवस्था में जो है वो आरंभ हो जाती है। तो I hope यहाँ पर आपने इन ऑप्शन को देखकर अभी तक जो है वो सही अंदाजा लगा लिया होगा। क्वेश्चन नंबर वन का यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। उसी तरह क्वेश्चन नंबर टू है, बच्चे भाषा सीखने की एक व्यवस्था के साथ पैदा होते हैं, ये किसके द्वारा कहा गया, यानी ये लाइन जो है वो किसके द्वारा जो है वो कही गई। ऑप्शन ए है नॉम चॉम्स्की, ऑप्शन बी है स्किनर, ऑप्शन सी है यहाँ पे थॉर्नडाइक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है ये किसके द्वारा दी गई है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का जो है वो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है नॉम चॉम्स्की के द्वारा जो है ये कहा गया कि बच्चे भाषा सीखने की एक व्यवस्था के साथ पैदा जो है वो होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री है, निगमनात्मक तर्क में अर्थ अनुमान की दिशा दिशा क्या है। निगमनात्मक विधि, निगमनात्मक मेथड, इंडक्टिव मेथड के बारे में आपके आपने पढ़ा होगा, वो किस वो क्या दर्शाता है। ऑप्शन ए है सामान्य से विशिष्ट की ओर, ऑप्शन बी है विशिष्ट से सामान्य की ओर, ऑप्शन सी है सामान्य से सामान्य की ओर, या ऑप्शन डी है विशिष्ट से सामान्य की ओर। तो जो निगमनात्मक मेथड होता है या फिर इंडक्टिव मेथड होता है उसमें क्या होता है, आप कहाँ से कहाँ जो है वो मूव करते हैं, सामान्य से विशिष्ट की ओर। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, that is सामान्य से विशिष्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, किस अवस्था में बालक को समाज के बनाए नियमों, परंपराओं एवं मूल्यों को ग्रहण करने संबंधी नैतिकता का विकास होते हुए देखा जा सकता है? ये कौन सी अवस्था हो सकती है? ऑप्शन ए है पूर्व पारंपरिक स्तर, ऑप्शन बी है पारंपरिक स्तर, ऑप्शन सी है उत्तर पारंपरिक स्तर, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर फोर का जो है वो ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, that is पारंपरिक स्तर। उसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, एकांत प्रिय, संकोची, आदर्शवादी तथा आत्म आत्मगत दृष्टिकोण वाले व्यक्ति जंग या जुंग जो हमने थ्योरी पढ़ी थी के अनुसार किए गए व्यक्तित्व के वर्गीकरण में किस वर्ग में आते हैं, या इस तरह के जो व्यक्ति होते हैं वो किस वर्ग में आते हैं, जो एकांत प्रिय होते हैं, संकोची होते हैं, वो कौन से वर्ग में आते हैं। जब हमने पर्सनैलिटी की थ्योरी पढ़ी थी तो हमने जंग की थ्योरी भी पढ़ी थी। ऑप्शन ए है अंतर्मुखी, ऑप्शन बी है बहिर्मुखी, ऑप्शन सी है उभयमुखी और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव में जो भी ये करेक्टरिस्टिक्स दी गई हैं ये किस में आती हैं आपकी ऑप्शन नंबर ए में, यानी कि अंतर्मुखी।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे, वृद्धि और विकास हैं। वृद्धि और विकास यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट क्या है? ऑप्शन नंबर ए है एक दूसरे के विरोधी हैं, ऑप्शन नंबर बी है एक दूसरे के समान है, ऑप्शन नंबर सी है एक दूसरे के पूरक हैं, या ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये जो वृद्धि और विकास है यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो है वो एक दूसरे के पूरक होते हैं। यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। उसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस ग्रंथि को जो है वो मास्टर ग्रंथि कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है थायराइड, ऑप्शन नंबर बी है पेनक्रियाज, ऑप्शन सी है जनन और ऑप्शन डी है पिट्यूटरी पिट्यूटरी ग्लैंड। तो किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का जो है ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, दैट इज पिट्यूटरी ग्लैंड. आपके पास क्वेश्चन नंबर एट है, वेशभूषा, रहन सहन, आहार, धर्म, भाषा तथा रीति रिवाज इत्यादि व्यक्तित्व के कैसे निर्धारक हैं? ऑप्शन नंबर ए है जैविक, ऑप्शन नंबर बी है सांस्कृतिक, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक और ऑप्शन नंबर डी है मनोवैज्ञानिक। तो ये जो वेशभूषा होती है, रहन सहन होता है, आहार होता है, ये क्या कौन से निर्धारक होते हैं एक व्यक्ति के जीवन में? तो ये होते हैं आपके पास ऑप्शन नंबर एट का, सॉरी क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, दैट इज सांस्कृतिक। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, बालक एवं बालिकाओं का समाजीकरण अलग अलग क्यों होता है? ऑप्शन नंबर ए है शारीरिक बनावट के अंतर के कारण, ऑप्शन नंबर बी है ईश्वरीय रचना के कारण, ऑप्शन नंबर सी है समाज में दोनों से अलग अलग भूमिका प्रत्याशा के कारण और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो जो बच्चे होते हैं, जो लड़के और लड़कियां होती हैं, उनका समाजीकरण यानी सोशलाइजेशन जो होता है वो अलग अलग क्यों होता है? तो यहाँ क्वेश्चन नंबर नाइन का जो है वो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, दैट इज समाज में दोनों से अलग अलग भूमिका प्रत्याशा के कारण। क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे, भाषा का विकास व्यक्तियों की सामाजिक अंत्यक्रिया का परिणाम है। यानी जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो किस तरह से होती है? भाषा का विकास व्यक्तियों की सामाजिक अंत्यक्रिया का परिणाम है, ये किसके द्वारा जो है वो कहा गया है? ऑप्शन नंबर ए है वाइगोत्स्की, ऑप्शन नंबर बी है प्याजे, ऑप्शन नंबर सी है क्लार्क, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये जो स्टेटमेंट है ये किसके द्वारा दी गई है? ये दी गई है आपके पास ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वाइगोत्स्की, लेव वाइगोत्स्की के द्वारा ये कहा गया है कि भाषा का जो विकास है व्यक्तियों की सामाजिक अंत्यक्रिया का परिणाम है, होता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, अधिगम प्रक्रिया में शामिल होता है। जो हमारी अधिगम की प्रक्रिया होती है, जो हमारी लर्निंग की प्रक्रिया होती है, उसमें क्या क्या शामिल होता है? ऑप्शन नंबर ए है व्यक्ति का वातावरण के साथ अंत्यक्रिया, ऑप्शन नंबर बी है निरंतरता, ऑप्शन नंबर सी है व्यवहार में परिमार्जन, या ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो जो अधिगम की प्रक्रिया होती है उसमें ये सारे ही फैक्टर जो हैं वो शामिल होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है यहाँ पे, बालक के व्यक्ति व्यक्तिगत अध्ययन की मनोवैज्ञानिक विधि है, यानी कि किसी की किसी के व्यक्तिगत यानी किसी के व्यक्तित्व को अध्ययन करना वो क्या कहलाएगा, या फिर मनोवैज्ञानिक में वो क्या कौन सी विधि होगी। ऑप्शन नंबर ए है रेटिंग, ऑप्शन नंबर बी है प्रश्नावली, ऑप्शन नंबर सी है case study, option number D है प्रयोगात्मक विधि। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि केस स्टडी। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टीन, फ्राइड के अनुसार व्यक्तित्व संरचना की प्रमुख घटना है। या जो फ्राइड की हमने सिगमंड फ्रायड की जो हमने थ्योरी पढ़ी थी उसके अनुसार व्यक्तित्व संरचना, उसमें जो आपके पास व्यक्तित्व संरचना होती है वो उसमें कौन कौन से कारक आते हैं। ऑप्शन नंबर ए है इदम, ऑप्शन नंबर बी है अहम, ऑप्शन नंबर सी है परम अहम, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त, या फिर इनमें से सभी उपरोक्त, यानी कि इनमें से सभी सारे ही ऊपर वाले। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो है वो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपने पढ़ा है जो सिगमंड फ्रायड की जो थ्योरी है उसमें इदम अहम और परम अहम की जो है वो बात की गई है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सीखने के नियम के प्रतिपादक हैं, यानी कि जो आपका सीखने का नियम है उसको किसने दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है फ्राइड, ऑप्शन नंबर बी है स्किनर, ऑप्शन नंबर सी है थॉर्नडाइक, ऑप्शन नंबर डी है एडलर। तो आपको पता है जो लर्निंग की थ्योरी है वो किसके द्वारा दी गई है, वो दी गई है आपके पास थॉर्नडाइक के द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, that is Thorndike. Question number fifteen है, थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांत के महत्वपूर्ण नियम हैं, इनमें से कौन से जो है वो थॉर्नडाइक की थ्योरी में जो है वो नियम दिए गए हैं। ऑप्शन ने ऑप्शन ए है तत्परता का नियम, ऑप्शन बी है अभ्यास का नियम, ऑप्शन सी है प्रभाव का नियम, या ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो आपको पता है ये तीनों लॉ हैं जो दिए गए हैं थॉर्नडाइक की थ्योरी में? फर्स्ट तत्परता का नियम, ऑप्शन नंबर बी अभ्यास का नियम और ऑप्शन नंबर डी प्रभाव का नियम। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है यहाँ पर, सीखने में अंतर्दृष्टि सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, यानी इंसाइटफुल लर्निंग के बारे में किसने बताया या किसके द्वारा ये थ्योरी जो है वो दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए है कोहलर, ऑप्शन नंबर बी है पेबलव, ऑप्शन नंबर सी है वाइगोत्स्की, ऑप्शन नंबर डी है प्याजे। तो जब भी इंसाइटफुल लर्निंग की बात आती है, अंतर्दृष्टि सिद्धांत की बात आती है, तो हम नाम किसका लेते हैं या ये किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? ऑप्शन नंबर ए यानी कि कोहलर के द्वारा, जिन्होंने वो चिंपैंजी पर जो है वो अपना एक्सपेरिमेंट किया था। नेक्स्ट हम देखते हैं, विकास एक प्रक्रिया है, जो हमारे पास डेवलपमेंट है वो एक कैसी प्रोसेस है आपके पास। ऑप्शन नंबर ए है खंडित, ऑप्शन नंबर बी है निरंतर, ऑप्शन नंबर सी है पूर्ण, ऑप्शन नंबर डी है अपूर्ण। तो विकास यानी जो डेवलपमेंट है वो कैसी प्रोसेस है आपके पास, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, दैट इज निरंतर प्रक्रिया। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 18 है आपके पास, खेल के माध्यम से बालक अपने संवेगों पर नियंत्रण सीख जाता है, अपने जो इमोशन है उन पर कंट्रोल करना सीख जाता है। तो ये विकास निम्न में से कौन सा है, तो ये कौन सी डेवलपमेंट होगी? ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक विकास होगा, ऑप्शन नंबर बी है शारीरिक विकास होगा, ऑप्शन नंबर सी है संवेगात्मक विकास होगा, या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो जब बच्चा जो है अपने इमोशन पे कंट्रोल करना सीख रहा है तो ये कौन सी डेवलपमेंट होगी? ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्वेश्चन नंबर 18 का यहाँ पे सही हो जाएगा, दैट इज इमोशनल डेवलपमेंट यानी संवेगात्मक विकास। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक बालक की बुद्धि 150 है, वो बालक कहलाएगा। अगर बुद्धि लब्धि आईक्यू जो है बच्चे का कितना है, 150 है, वो बालक कौन सा बालक कहलाएगा? ऑप्शन नंबर ए है मंद बुद्धि, ऑप्शन नंबर बी है सामान्य बुद्धि, ऑप्शन नंबर सी है प्रतिभाशाली और ऑप्शन नंबर डी है प्रखर बुद्धि का। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 का जो है ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, दैट इज प्रखर बुद्धि। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 20 है यहाँ पे, छात्रों को सफल बनाने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए है छात्रों का व्यक्तिगत भेद समझना चाहिए, यानी जो टीचर है, जो शिक्षक है, उसे समझना चाहिए कि इंडिविजुअल डिफरेंस जो है वो हर बच्चे में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी है छात्रों को प्रेरणा देनी चाहिए, उन्हें मोटिवेट करना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी है जब ज़रूरत हो तब उन्हें संबोधित करना चाहिए, ठीक है, यानी एक तरह से उन्हें सपोर्ट करना चाहिए जब उनको ज़रूरत हो। या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो ये सारे ही फैक्टर आ जाते हैं जब छात्रों को सफल बनाने की बात आती है, तो एक शिक्षक को ये सारे ही काम करने चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो है वो ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, दैट इज उपरोक्त सभी। तो ये थे कुछ आज टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन साइकोलॉजी के जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से उठाए गए थे। आई होप ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.